अब इसरो की नजरें अगले लूनर लीप पर, चांद से पृथ्वी पर सैंपल लाने के मिशन पर होकर रहा काम। भारत चांद पर पहुंच गया है और अब इसरो वहां से सैंपल धरती पर लाने की तैयारियों पर काम कर रहा है। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। इस बात की जानकारी इसरो से जुड़े एक अधिकारी ने दी है। चंद्रमा में भारत के तीसरे मिशन Chandrayaan-3 की सफलता के बाद भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन इसरो ऐसे मिशनों में विशेषज्ञता विकसित कर रहा है जो नमूने पृथ्वी पर लौटाने में सक्षम होंगे। अधिकारियों ने कहा कि 3 सितंबर को Vikram Lander का होप एक्सपेरिमेंट उसी दिशा में उठाया गया एक कदम था। Chandrayaan-3 के बाद जो नतीजे निकले हैं, विशेष रूप से सफल हॉप एक्सपेरिमेंट भविष्य के मून मिशन का आधार बनेगा। उन्होंने कहा कि चंद्रमा पर प्रयोगों के आधार पर अंतरिक्ष एजेंसी ऐसे कार्यक्रम डिजाइन करेगी जहां नमूनों को पृथ्वी पर वापस लाया जा सके। अधिकारी ने कहा, इसके लिए अभी तक कोई निश्चित समय सीमा नहीं है, लेकिन हम अपने सिस्टम को इस तरह से विकसित करने पर काम कर रहे हैं कि यह वापसी की उड़ान भर सके। हॉप एक्सपेरिमेंट केवल बड़ी योजना का प्रदर्शन था। विक्रम की हॉप पर इसरो ने क्या कहा? कुछ देशों ने किसी अन्य खगोलीय वस्तु से उड़ान भरने की क्षमता का प्रदर्शन किया है। इसी क्रम में 3 सितंबर को Vikram Lander ने 40 सेमी की ऊंचाई तक जाने और फिर से वापस उतरने के लिए अपने रॉकेट दागे, जो एक महत्वपूर्ण परीक्षण था। विक्रम की हॉप पर इसरो ने उस वक्त कहा था, विक्रम फिर से सॉफ्ट लैंडिंग पर उतरा। Vikram Lander ने अपने मिशन के उद्देश्यों को पार कर लिया। यह सफलतापूर्वक एक हॉप प्रयोग से गुजरा। इसरो ने आगे कहा था, कमांड देने पर इसने इंजन चालू कर दिए। उम्मीद के मुताबिक खुद को लगभग 40 सेमी ऊपर उठाया और 30-40 सेमी की दूरी पर सुरक्षित रूप से उतर गया। अंतरिक्ष एजेंसी जापान के साथ एक चंद्र mission lunar polar exploration LUPEX परियोजना के लिए भी काम कर रही है। चंद्रमा पर पानी और अन्य संसाधनों का पता लगाने और इसकी सतह की खोज में विशेषज्ञता हासिल करने की एक पहल है। दोस्तों, ऐसी और भी जानकारी सबसे पहले पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें और कमेंट करके बताएं आपको वीडियो कैसी लगी। धन्यवाद।